आपने एक सिटी से दूसरे सिटी अगर जाना होता है और आप गाड़ी पे सफ़र कर रहे हैं तो आप वो पंजाबी च कहते हैं ना सड़कों सड़की ਪਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਗੱਡੀ ਨੂੰ, ठीक है। मीन्स टू से कि आप सड़कों की बेस पे चलते हैं, रोड की बेस पे चलते हैं, आगे से सीधा जाएं जी, जाते जाएं जाते जाएं, छः किलोमीटर जाने के बाद राइट ले लें, फिर लेफ़्ट हों, फिर राइट लें, जहाँ पे रोड बनी है वहीं से जाएंगे, ठीक है। लेकिन ऑन the other side जब आप एक कंट्री से दूसरे कंट्री में जाते हैं तो आप एक जगह से उड़ते हैं करके दूसरी जगह पे लैंड कर जाते हैं, ठीक है। वो जैसे वो कहता नहीं है भाई लैंड करा दे, समझ रहे हैं ना, तो वो आपको लैंड करवा देता है। तो जो euclidean distance है वो एक पॉइंट से डायरेक्टली उड़ के दूसरे पॉइंट पर जाने का नाम है। लेकिन ऑन the other side अगर आप ब्लॉक्स टू ब्लॉक्स या स्क्वायर टू स्क्वायर मूव करते हैं तो उस चीज़ को बोला जाता है Manhattan distance. और Manhattan distance क्या होता है मैं अभी आपको एग्जाम्पल देके समझाता हूँ। स्क्रीन आपके सामने आ चुकी है, नाम मैंने लिया है Manhattan distance. Manhattan distance, Manhattan distance, इस डिस्टेंस का नाम इस वजह से पड़ा है क्योंकि अमेरिका के अंदर एक मैनहट्टन एक एरिया है जहाँ पे लोग ब्लॉक्स की बातें करते हैं। से फॉर एग्जांपल ये हमारे पास एक ब्लॉक है, इसके अंदर ये वाली बिल्डिंग्स हैं, ठीक है, ये कुछ इस तरीके से इस ब्लॉक की बिल्डिंग है। फिर ये हमारे पास एक रोड है इस तरीके से जा रही, फिर यहाँ पे हमारे पास दूसरा ब्लॉक आ गया, ठीक है, लाइक this, और यहाँ से भी रोड आ गई हमारे पास, ठीक है। सो आप क्या करते हैं, euclidean distance में एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक का जब आपने डिस्टेंस मापना होता है, आप यहाँ से डायरेक्टली इसको माप लेते हैं, जो हमने पिछले लेक्चर के अंदर देखा, ठीक है। लेकिन अगर आप Manhattan distance को देखेंगे तो आप डायरेक्टली नहीं जाते, आप रोड बाय रोड जाते हैं कि यहाँ से यहाँ आ गए, फिर यहाँ से यहाँ आ गए, फिर यहाँ से यहाँ आ गए, ठीक है। या आप डायरेक्टली पहले पॉइंट से चले, छोटी छोटी गलियों के बजाय मेन रोड से डायरेक्टली आपने सीधे गए और वहाँ से राइट टर्न लेके यहाँ पे आ गए, ठीक है। सो ये जो डिस्टेंस मेजरमेंट होती है from this point to this point, जो एक ब्लॉक की फॉर्म में होती है, यानी कि आप स्क्वायर टू स्क्वायर आगे मूव कर रहे होते हैं, इस चीज़ को बोला जाता है Manhattan distance. और Manhattan distance जो है इसी वजह से बहुत ज़्यादा ज़रूरी है in different machine learning application. क्यों? क्योंकि इसके कुछ फ़वाइद हैं और this is little bit different than the euclidean distance, जिसकी वजह से हम दो पॉइंट्स के दरमियान जो डिस्टेंस है उसको माप सकते हैं। मैं भी आपको समझाता हूँ कि Manhattan distance जब हम मेजर करते हैं तो हमारे पास किस तरीके से जो चीज़ें हैं वो सामने आती हैं। अब यूक्लिडियन और Manhattan distance को शो करवाने के लिए एक छोटी सी diagram can actually help you. This one, ये आपके पास euclidean distance है, आपने पॉइंट ए से पॉइंट बी की तरफ जाना है, तो ये जनाब एक euclidean distance है डायरेक्टली लाइन। और manhattan distance क्या है कि आप छोटे छोटे ब्लॉक्स की बेस पे आगे जाएं। और अगर आप गौर करें ये लाइनें जो हैं ये ब्लॉक्स को शो कर रही हैं। अगर आप एक हर एक लाइन को एक ब्लॉक तसव्वुर करें और ये रोड तसव्वुर करें तो आप सड़कों सड़की जान दिए मुटियारे नहीं वो वाला काम यहाँ पे कर रहे हैं, ठीक है। यानी कि आप रोड बाय रोड यहाँ से मूव कर रहे हैं, ठीक है। Manhattan distance इस तरीके से हमारे पास आता है। इसका मतलब ये हुआ कि जब हम यहाँ से जा रहे हैं यहाँ तक, तो इसका मतलब ये है कि हम यहाँ से इतना डिस्टेंस मेजर करेंगे, फिर इतना डिस्टेंस मेजर करेंगे, फिर इतना करेंगे, फिर इतना करेंगे, फिर इतना करेंगे और फिर इतना करेंगे। सो हमारे पास ये सारे के सारे डिस्टेंसेस को मेजर करके Manhattan distance फाइनली कैलकुलेट होगा, ठीक है। लेकिन मैथमेटिकली अल्हम्दुलिल्लाह मैथमेटिक्स के अंदर बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे काम को और भी आसान बना देती हैं। वो हम देखते हैं कि किस तरीके से हमें Manhattan distance को फाइंड आउट करने के लिए हेल्प आउट करती हैं। सिंपली अगर आपके पास कोई एक, से फॉर एग्जांपल आपके पास पॉइंट पी जो है is equal to one and two, जो हमने पहले भी देखा था, यानी कि एक्स वन और वाई वन जो हमारे पास है वन एंड टू है, और दूसरा पॉइंट है क्यू जो हमारे पास थ्री एंड फोर है, यानी कि इसका जो डिस्टेंस है एक्स टू और वाई टू के कोऑर्डिनेट्स देखा जाए ये तो ये दो पॉइंट्स हैं। तो हम Manhattan distance को इस तरीके से कैलकुलेट करते हैं कि we can say that distance from P to Q point is equal to, किस तरीके से हम इसको लिखेंगे, वन माइनस थ्री, यानी कि हम इस तरीके से लिखेंगे वन माइनस थ्री और इसके इर्द गिर्द हम इस तरीके से मॉड का साइन लगा देंगे, प्लस टू माइनस फोर, यहाँ पे हमने मॉड का साइन लगा दिया, ठीक है। सो अगर आप गौर करें तो मॉडुलस क्या होता है बेसिकली, ये माइनस टू इसका आंसर आया, प्लस इसका भी आंसर माइनस टू आया, लेकिन ये मॉडुलस क्या करेगा, ये नेगेटिव वैल्यूज़ को पॉजिटिव कर देगा। सिंपली इसका जो अगर मॉड रिमूव करेंगे तो ये नेगेटिव को कट करके हमारे पास पॉजिटिव वैल्यू टू दे देगा, प्लस टू यहाँ पे आ गया, तो इसका मतलब है कि यही डिस्टेंस हमारे पास फोर आ गया है, ठीक है। समझ आई बात की? सो हमारे पास इसकी इक्वेशन क्या बनती है। अब आप सोच रहे होंगे कि Manhattan distance की इक्वेशन फिर क्या हुई। सो Manhattan distance की अगर इक्वेशन हम देखें तो it's it's very simple, it's very easy. आपने क्या करना है कि distance of P and Q, ये वाला जो डिस्टेंस है पी एंड क्यू का, ये बेसिकली इक्वल है एक्स वन यानी कि पहला पॉइंट माइनस एक्स टू यानी कि दूसरा पॉइंट और इनका मॉडुलस, ठीक है, ये मैथमेटिकल नोटेशन है, प्लस आपने करना है और फिर y one minus y two इसका मॉडुलस, ठीक है। अब ये रीज़न क्या है इसके मॉडुलस लेने की? उसकी रीज़न ये है कि distance can never be in negative value. हम डिस्टेंस फाइंड कर रहे हैं इस पॉइंट से इस पॉइंट का, ठीक है, तो हमें ये एक पॉजिटिव वैल्यू मिलती है, यानी कि ए से जितना बी का डिस्टेंस है उतना ही बी से ए का डिस्टेंस है ना, नेगेटिव पॉजिटिव की तो वह बात ही नहीं है। समझ लगी बात की? क्योंकि जो डिस्टेंस होता है वो बेसिकली किलोमीटर्स में होता है। से फॉर एग्जांपल फैसलाबाद से लाहौर सिटी का डिस्टेंस कितना है, अगर वो फॉर एग्जांपल 180 किलोमीटर है, ठीक है, फ्रॉम फैसलाबाद टू लाहौर, तो जो लोग लाहौर से फैसलाबाद आते हैं वो भी तो इतना ही सफ़र तय करते हैं, ठीक है, उनको तो कोई मसला नहीं है कि वो नेगेटिव वैल्यू में जाने से कोई डिफरेंट तो नहीं हो जाता। सो इस वजह से डिस्टेंस को हम मॉडुलस के थ्रू नेगेटिव को पॉजिटिव करते हैं, और यही Manhattan distance की जो इक्वेशन है हमारे पास इस तरीके से हमें, अ, हेल्प आउट करती है that how can we calculate these things. और अगर मैं इसको एक फाइनलाइज्ड फॉर्म में लिखूं, जैसे मैंने पहले लिखा था, जो हमारी इक्वेशन यूज़ होती है मैथमेटिकल नोटेशन के अंदर फॉर मल्टीपल स्पेसेस, तो मैं यहाँ पे D of P to Q यानी कि डिस्टेंस, ये वाला इस वक्त Manhattan distance है, और ये होगा इक्वल टू समेशन ऑफ यानी कि sum of I is equal to one to N, जितनी भी आपकी जो डिमेंशनल स्पेसेस हैं, and modulus of x of I minus y of I, ठीक है। इसका मतलब यही है जो मैंने ऊपर आपको इक्वेशन लिख के दी है, ये वाली। अगर टू डी स्पेस होगी तो इस तरीके से होगा, अगर आपके पास थ्री होंगी तो यहाँ पे आप तीसरा पॉइंट भी लिख देंगे, चौथा भी, पांचवा भी, छठा भी, इट्स अप टू यू। जितने भी पॉइंट्स आप लिखते जाएंगे उतना डिस्टेंस आपके पास आता जाएगा। At the end this is a simplest, simplest form of Manhattan distance, ठीक है जी। तो ये Manhattan distance है। Manhattan distance आपके पास इस तरीके से चलता है, और यूक्लिडियन और Manhattan distance में यही फ़र्क है कि यहाँ पे आप ब्लॉक टू ब्लॉक चलते हैं और यहाँ पे आप from A point to B चले जाते हैं। और ये आप सभी के सभी को कैलकुलेट करने नहीं बैठेंगे। से फॉर एग्जांपल आप अगर पहले इतने पैच को कैलकुलेट करते हैं, फिर इतने को, फिर इतने को, it will give you the same result as this equation. तो ज़ाहिर बात है Manhattan distance को कैलकुलेट करने के लिए this equation can be really helpful. तो ये Manhattan distance और euclidean distance दो किस्म के आपके पास डिस्टेंसेस हो गए हैं, which helps us to calculate the distance between two points. और ये डिस्टेंसेस k nearest neighbor में भी काम आते हैं, के मीन्स क्लस्टरिंग में भी काम आते हैं, और कुछ और डिस्टेंस मैट्रिक्स जो एल्गोरिथम यूज़ करते हैं वहाँ पे भी काम आते हैं, जो पॉइंट टू पॉइंट डिस्टेंस को हमने मेजर करना होता है। हम टू डी स्पेस की बात करते हैं ज़्यादातर, और थ्री डी स्पेस में भी ऑब्वियसली वहाँ पे जी भी आ जाएगा, so you can actually calculate different distances over there as well. एक और किस्म का डिस्टेंस होता है जिसको बोलते हैं मिनकॉस्की डिस्टेंस, वो अगले लेक्चर में मैं आपको बताता हूँ। यहाँ तक आपको Manhattan distance क्लियर हो गया होगा।